तो हेलो दोस्तों, welcome back our YouTube channel TOPPER GYAN ACADEMY। तो आज हम बात करने वाले हैं आप सभी से कि आप सभी की Airforce X and Y group की न्यू वैकेंसी कब आएंगी। जैसे कि आप सभी को पता है, अभी अभी आप सभी का Airforce का एग्जाम हुआ है और आपका डाउट है कि भाई अगली भर्ती कब आएगी, क्योंकि काफ़ी बच्चों का एग्जाम अच्छा नहीं हुआ, उनको इंतजार है आने वाली न्यू वैकेंसी का और वो उसी के मुताबिक तैयारी करना चाहते हैं। तो उसमें बताएंगे आपकी न्यू वैकेंसी कब आएगी, ठीक है, क्वालिफिकेशन आपकी क्या रहेगी और आपकी एज लिमिट क्या रहने वाली है, कौन कौन लोग यहाँ पर फॉर्म अप्लाई करेंगे एंड आपका एग्जाम में कितना टाइम है अभी, सारी चीज़ों के बारे में डिस्कशन करेंगे वन बाय वन। तो सबसे पहले यहाँ पर जान लेते हैं आप सभी का Airforce का जो बैच है उसके कुछ कई सारे बदलाव हुए हैं, सारी चीज़ जानेंगे। सबसे पहले तो भाई आपकी जो वैकेंसीज हैं, न्यू वैकेंसीज, वो आएंगी अगले चार महीने बाद, ठीक है, उसमें अगस्त भी इंक्लूड है, यानी कि आप सभी का चार महीने बाद आपकी वैकेंसीज आने वाली हैं। सारी चीज़ें देखेंगे प्रीवियस डाटा के अनुसार, पहले कब आती थी वैकेंसीज और अब कब आएगी, सारी चीज़ें देखेंगे। और यहाँ पर आपकी जो वैकेंसीज हैं चार महीने बाद आएंगी। कब आएंगी? चार महीने बाद आएंगी दोस्तों। एंड साथ में आप लोगों ने अभी तक आपके लिए अपडेट है उसको देखें। और ये आपका अपना Teligram: है जिसका नाम है TOPPER GYAN ACADEMY। आप लोग इसको ज्वाइन कर सकते हैं क्योंकि इस पर सारे के सारे न्यू अपडेट एंड आप सभी के जो पीडीएफ है, नोट्स हैं एंड आप सभी के क्विज भी होती हैं, तो आप लोग इसको आराम से ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर आप लोग इसको सर्च कर सकते हैं TOPPER GYAN ACADEMY। यहाँ पर देखेंगे ये आप सभी क्या आता है 2020 वाला एग्जाम डेट, ठीक है, जो 2020 में आपके फॉर्म भरे गए थे सेकंड बैच के, आपके एक 2021 वाले इस टाइप से, तो वो ऐसे आप सभी का 2023 वाले जो फॉर्म भरे आएंगे, एक 2023 वाले जो फॉर्म भरे आएंगे उसका देखते हैं पहले। तो यहाँ पर आपके जो फॉर्म भरे गए थे दिसंबर में भरे गए थे, 11 दिसंबर को नोटिफिकेशन आया, 11 तारीख को दिसंबर की नोटिफिकेशन आया और आपके जनवरी में फॉर्म भरने स्टार्ट हुए, ठीक है। नोटिफिकेशन कब आएगा? दिसंबर में। फॉर्म कब भरे गए? आपके जनवरी में। मगर उससे पहले क्या हुआ वो भी देखते हैं। उससे पहले आपका नोटिफिकेशन कब आया? नोटिफिकेशन आता आप सभी का 6 दिसंबर को 2017 में, और आपके जो फॉर्म है वो 15 तारीख से भरने स्टार्ट हुए, ठीक है। तो सिंपल सा सीन है, एक ही सर्किल है, एक प्रोसेस है, ठीक है, जो क्या करता है, जो आपके फॉर्म है वो आपके भरने स्टार्ट होते हैं कब? इस बार दिसंबर में आपके फॉर्म भरे जाएंगे। दिसंबर में कब? दिसंबर में आपके लगभग 10 तारीख, ठीक है, 10 तारीख को आपके 10 दिसंबर को आपके फॉर्म भरने स्टार्ट होंगे। 10/10/2022 को आपके फॉर्म भरने स्टार्ट होने की संभावना है 100%, वरना दिसंबर में तो आपके फॉर्म भरे जाएंगे ही जाएंगे। अगली चीज़ आती है आपसे भी कि, कि भाई ये तो ठीक है, मगर नोट, नोटिफिकेशन आपको पता चल गया, फॉर्म कब भरे जाएंगे आपके लगभग 10 दिसंबर से लेकर 20 दिसंबर आपके फॉर्म भरे जाने हैं। मगर यहाँ पर ये तो ठीक है, मगर आपका एज लिमिट क्या रहेगा, एज लिमिट क्या रहने वाली है, ठीक है। एज लिमिट देखने के बाद वीडियो को बिल्कुल भी नहीं छोड़ना, कंप्लीट वीडियो देखना, काफ़ी नॉलेज मिलेगी आपको।
तो यहाँ पर आप सभी का आता है कि भाई आपका Airforce एग्जाम एक दो हज़ार तेईस वाला आपकी जो एज लिमिट रहने वाली है वो रहेगी कितनी आप सभी की, उनतीस छः दो हज़ार दो से लेकर उनतीस बारह दो हज़ार पाँच, ठीक है। इसमें आपको बदलाव देखने के लिए मिलेगा। बदलाव क्या होगा, 29 की जगह आपका कुछ भी हो सकता है, आपका 15 हो सकता है, आपका 30 हो सकता है, 31 हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। यहाँ पर आपका नीचे भी ऊपर भी, तो ये आपका कंफर्म नहीं होता। बहरहाल आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है, जो हमने लास्ट टाइम आपका फॉर्म भरा गया था उसके मुताबिक आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो उनतीस छः दो हज़ार दो से लेकर उनतीस बारह दो हज़ार दो तक रहने वाली, दो हज़ार पाँच तक रहने वाली है। आप कहेंगे भाई कैसे, तो साढ़े सत्रह साल से लेकर साढ़े सत्रह साल से लेकर इक्कीस साल के बीच में जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है यही है, ठीक है, जो बनती है आप सभी की नेक्स्ट टाइम की। मगर हो सकता है कि इसमें कोई बदलाव देखने के लिए मिल जाए क्योंकि नई पॉलिसी आई है, ठीक है, पता नहीं कैसे क्या करने वाले हैं ये लोग। बहरहाल आपका यही डेट ऑफ बर्थ रहने वाली है, ठीक है। आगे आता है आप सभी का भाई क्वालिफिकेशन तो बता दो कि हम फॉर्म भर पाएंगे या फिर नहीं भर पाएंगे, कैसे क्या करना है, ठीक है। तो इस बार क्या हुआ है कि आप सभी का एक्स ग्रुप और वाई ग्रुप कर दिया है खत्म, ठीक है। एक्स ग्रुप और वाई ग्रुप आपका नहीं होगा, तो आपका होगा science group, science and without science, ठीक है, एंड विदाउट साइंस आपका रहने वाला है, साइंस और विदाउट साइंस, यानी कि मतलब वही निकल कर आता है आप सभी का science group, X group, without science आपका वाई ग्रुप है। तो यहाँ पर देखते हैं आप सभी का एक्स ग्रुप वाला मेथड क्या है कि एक्स ग्रुप में आप सभी के आते हैं, आप लोग अपना मैथमेटिक्स और फिजिक्स आपके पास होना चाहिए और इंग्लिश में कम से कम 50% मार्क्स आप सभी के पास में हैं तो आप लोग फॉर्म भर पाएंगे, ठीक है। इंग्लिश में आपके 50%, 100 में से 50 नंबर, 200 में से 100 नंबर आपके होने चाहिए, ठीक है। 50% आपके नंबर है तो आप लोग फॉर्म भर पाएंगे। साथ में मैथमेटिक्स और फिजिक्स होना कंपलसरी है, ठीक है। या फिर आप सभी के पास ट्वेल्थ बेस में डिप्लोमा हो, वो भी पॉलिटेक्निक का, या फिर कोई भी आपका डिप्लोमा थ्री या डिप्लोमा आप सभी के पास, तो 50% आपके मार्क्स हैं तो आप लोग फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ऐसे ही वाई ग्रुप का आता है कि आपका कोई से भी ग्रुप हो, किसी भी चीज़ का हो, ठीक है, आप सभी लोग वाई ग्रुप का फॉर्म भर सकते हैं, जो आप सभी का नॉन टेक्निकल ग्रुप आप सभी का, मगर आपके पास 50% मार्क्स होने चाहिए, साथ में इंग्लिश में भी 50% मार्क्स आपके पास होने चाहिए। या फिर दो ईयर का कोई भी आप सभी के पास डिप्लोमा हो 50% मार्क्स के साथ में, ठीक है, यही क्वालिफिकेशन है, ठीक है। कुछ बदलाव नहीं किया गया। दो सौ पचास रुपये फीस होती है इसकी, ज़्यादा फीस भी नहीं है। तो नोटिफिकेशन कब आएगा आप सभी के, दिसंबर में। क्वालिफिकेशन क्या रहेगी वो बता दिया आप सभी को। एज लिमिट, एज लिमिट क्या रहने वाली है वो भी होगी। अब आता है एग्जाम कब होगा भाई, एग्जाम कब होगा, बाकी सब चीज़ तो ठीक है, अब ये तो बता दो एग्जाम कब होगा। तो मेरे दोस्त एग्जाम आप सभी का कब होगा वो भी देखते हैं। एग्जाम होने वाला है आप सभी का लगभग और लगभग आप सभी का फरवरी में, ठीक है, फेब में आपका एग्जाम होने की संभावना है और हो सकता है कि आप सभी के फॉर्म थोड़ा जल्दी भरे जाएं और फेब में एग्जाम आपका कराया जाए, ठीक है, दोनों संभावनाएं बन सकती हैं, ठीक है। तो आपका फेब में भी हो सकता है आप सभी का फॉर्म भरे जाए, आपका एग्जाम हो जाए। और उसके बाद यहाँ पर बात करते हैं कि आपका यहाँ पर वो तो सब चीज़ ठीक है, मगर इसमें उसके बाद क्या होगा जब हमारा एग्जाम होगा, एग्जाम में सिलेबस क्या होता है, ठीक है। तो एग्जाम में आपका जो सिलेबस है, सिलेबस में आप सभी का एक्स ग्रुप और वाई ग्रुप आप सभी का अलग अलग होता है। एक्स ग्रुप में आप सभी का क्या होता है, इंग्लिश होती है, इंग्लिश होती है। इंग्लिश के साथ साथ आप सभी का क्या होता है, सारी चीज़ें देखते हैं यहाँ पर। तो वही आप सभी का जो एक्स ग्रुप वाला मेथड है, एक्स ग्रुप में आप सभी का देखते हैं। एक्स ग्रुप में आप सभी का इंग्लिश 20 नंबर की आती है, मैथमेटिक्स 25 नंबर का, फिजिक्स भी आपका 25 नंबर का, सारा आप सभी का ट्वेल्थ लेवल का आप सभी का आता है, ठीक है। कौन सा लेवल आप सभी का? ट्वेल्थ लेवल की सारी चीजें आप सभी के यहाँ पर पूछी जाती हैं सारी।